नमस्कार दोस्तों, vidya vision institute में आपका स्वागत है। मेरा नाम है हिमांशु और दोस्तों आज के इस वीडियो से हम शुरू करेंगे चैप्टर 6 lines and angles, जिसमें पहला पार्ट है Introduction. दोस्तों इस वीडियो में हम lines और angles की बेसिक डेफिनेशंस और बेसिक कॉन्सेप्ट्स के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम समझ लेते हैं लाइन। लाइन किसे कहते हैं? जैसे कि ये एक लाइन है, अब इस लाइन की क्या प्रॉपर्टीज होती हैं? दोस्तों a line is always straight, line हमेशा सीधी होती है। हैज नो थिकनेस, लाइन की कोई भी चौड़ाई नहीं होती है। एक्सटेंड इन बोथ डायरेक्शंस, और वो दोनों डायरेक्शन में एक्सटेंड होती है। एंड हैज नो एंड्स, और उसका कोई भी एंड नहीं होता है। एक बार फिर से, a line is always straight, has no thickness, extend in both directions and has no ends। तो ये हो गई लाइन की डेफिनेशन। अब दोस्तों अगर किसी लाइन का एक एंड हो और दूसरा एंड ना हो तो उस लाइन को हम कहते हैं रे। जैसे कि ये एक स्टार्टिंग पॉइंट है ए, अब यहां से एक लाइन स्टार्ट होती है और उसका कोई एंड नहीं होता तो उसे हम कहते हैं रे। इसका एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है जैसे कि टॉर्च। जब भी हम एक टॉर्च को स्टार्ट करते हैं, टॉर्च को ऑन करते हैं, तो उसमें से रेज निकलती है, जिसका एक स्टार्टिंग पॉइंट तो होता है लेकिन एंड पॉइंट नहीं होता। उसी तरीके से अगर किसी लाइन के दो एंड पॉइंट हो तो उसे हम कहते हैं लाइन सेगमेंट। जैसे कि ये एक लाइन है और इसके दो एंड पॉइंट है ए और बी, इसीलिए हम इसको कहेंगे लाइन सेगमेंट। तो दोस्तों लाइन यानी जिसके कोई एंड पार्ट्स ना हो, रे यानी जिसका एक एंड पार्ट हो स्टार्टिंग पॉइंट, और लाइन सेगमेंट यानी जिसके दो एंड पार्ट्स हो, दोनों तरफ से वो एंड हो रही हो। तो ये हो गई लाइन, रे और लाइन सेगमेंट। अब दोस्तों इंटरसेक्टिंग और नॉन इंटरसेक्टिंग lines क्या होती हैं? दोस्तों अगर किसी प्लेन सरफेस पे कई सारी lines हैं तो वो या तो इंटरसेक्टिंग होंगी या तो नॉन इंटरसेक्टिंग होगी, यानी पैरेलल होंगी। Lines can be two types, either intersecting और पैरेलल। अब जैसे कि ये दो lines हैं L और M, एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही हैं, इसलिए हम इन्हें कहेंगे इंटरसेक्टिंग लाइन। उसी तरीके से ये दो लाइन है P और Q, ये दोनों आपस में पैरेलल हैं और आपस में कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करेंगी, इसीलिए हम इसको कहेंगे नॉन इंटरसेक्टिंग लाइन या पैरेलल लाइन।
दोस्तों हमने इंटरसेक्टिंग और नॉन इंटरसेक्टिंग लाइन समझ ली। अब दोस्तों हम समझ लेते हैं कि कोलिनियर और नॉन कोलिनियर पॉइंट्स क्या होते हैं। If three or more points lies on the same line, they are called collinear points, otherwise they are called non-collinear points. Once again, if three or more points lies on the same line, they are called collinear points, otherwise they are called non-collinear points. यानी कोई भी तीन पॉइंट्स अगर एक ही लाइन पर हैं तो उन्हें हम कहेंगे कोलिनियर पॉइंट्स, अदरवाइज वो होंगे नॉन कोलिनियर पॉइंट्स। जैसे कि एग्जांपल देखिए, ये तीन पॉइंट्स हैं ए, बी और सी। उसी तरीके से ये तीन पॉइंट हैं पी, क्यू एंड are. और जैसा कि हम देख सकते हैं ये तीनों पॉइंट्स जो हैं ए, बी, सी एक ही लाइन पर है, तो इसे हम कहेंगे कोलिनियर पॉइंट्स। और पी, क्यू, आर एक सीधी लाइन में नहीं है, इसलिए हम इन्हें कहेंगे non collinear points. Point A, B and C are collinear points and point P, Q and R are non collinear points. चलिए आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों हम पढ़ लेते हैं Angles. अभी तक हमने lines के बारे में पढ़ा, अब हम Angles के बारे में पढ़ लेते हैं। दोस्तों एंगल आखिर होता क्या है, एंगल बनता कैसे है? When two rays are originated from the same points an angle is formed. यानी कोई दो रे एक ही पॉइंट से जब निकलती हैं तो एक एंगल फॉर्म होता है। जैसे कि ये दो रेज हैं, ये एक ही पॉइंट से निकल रही हैं और यहां पर ये एक एंगल फॉर्म हो रहा है। The corner point is called vertex, और वो पॉइंट जहां से वो रे निकल रही है उसे हम कहते हैं वर्टेक्स। ये हो गया हमारा vertex. And the rays making an angle is called arm. और वो रेज जिनसे वो एंगल बन रहा हो उसे हम एंगल की आर्म कहते हैं। जैसे कि ये हो गई एंगल की आर्म। चलिए एक बार और इसे देख लेते हैं। The corner point is called vertex and the rays making an angle is called arm. तो ये तो हो गई एंगल की परिभाषा। अब हम पढ़ लेते हैं टाइप ऑफ एंगल। कितने टाइप के एंगल होते हैं। टाइप ऑफ एंगल कुछ नहीं है, एंगल को उनके साइज के हिसाब से डिफरेंशिएट किया गया है। इसमें सबसे पहले है एक्यूट एंगल। दोस्तों ये हो गया हमारा एक्यूट एंगल। वो सारे एंगल जो 0 डिग्री से ज्यादा हो और 90 डिग्री से कम हो उन्हें हम कहते हैं एक्यूट एंगल। दोस्तों एक्यूट एंगल को याद करने के लिए एक बहुत ही आसान तरीका है। एक्यूट वर्ड स्टार्ट होता है ए से और ए के बीच में जो एंगल बनता है वो होता है एक्यूट एंगल। ये हो गया हमारा एक्यूट एंगल। इस तरीके से आपको एक्यूट एंगल हमेशा याद रहेगा। अब दोस्तों अगला है राइट एंगल। 90 डिग्री के एंगल को हम कहते हैं राइट एंगल। राइट एंगल यानी 90 डिग्री। उसी तरीके से आप 90 डिग्री से आगे बढ़ेंगे तो आपको मिलेगा ऑब्ट्यूस एंगल। वो एंगल जो 90 डिग्री से ज्यादा हो और 180 डिग्री से कम हो उसे हम कहते हैं ऑब्ट्यूस एंगल। ये हो गया हमारा obtuse angle, greater than 90 degree and less than 180 degree. उसी तरीके से अगला है हमारा स्ट्रेट एंगल। 180 डिग्री के एंगल को हम कहते हैं स्ट्रेट एंगल। ये हो गया हमारा स्ट्रेट एंगल, यानी वो एंगल जिससे एक स्ट्रेट लाइन बनती हो उसे हम कहते हैं straight angle. Straight angle is equal to 180 degree. और अगला है रिफ्लेक्स एंगल। 180 डिग्री से ज्यादा और 360 डिग्री से कम उसको हम कहते हैं reflex angle. Greater than 180 degree and less than 360 degree is called reflex angle. अब दोस्तों जरा ध्यान दीजिए, ये एंगल है ABC, ये एक्यूट एंगल है या रिफ्लेक्स एंगल है? अब इस एंगल को यहां से यहां अगर आप नापेंगे तो आपको मिलेगा एक्यूट एंगल, और अगर हम इसको यहां से यहां नापेंगे तो आपको मिलेगा रिफ्लेक्स एंगल। ये angle ABC acute angle भी है, रिफ्लेक्स एंगल भी है, बस डिपेंड करता है आप इसको स्टार्टिंग आर्म कौन सी है और दूसरी आर्म कौन सी, कैसे आप इसको मेजरमेंट कर रहे हैं, ये इस बात पे डिपेंड करता है। और दोस्तों कभी कभी इस तरह के सवाल भी पूछे जाते हैं जिसमें आपको एक्यूट एंगल की वैल्यू दे दी जाती है और आपसे पूछा जाता है कि इसके रिफ्लेक्स एंगल की वैल्यू बताइए, और उस केस में बहुत ही आसान है, reflex angle is equal to 360 degree minus interior angle. अगर आपको इंटीरियर एंगल की वैल्यू पता है तो 360 डिग्री से उसे लेस कर दीजिए, आपको रिफ्लेक्स एंगल की वैल्यू पता हो जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम पढ़ लेते हैं कॉम्प्लीमेंट्री एंगल। अब ये कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स क्या होते हैं? When sum of two angles is 90 degree then they are called complementary angles. एक बार फिर से, when sum of two angle is 90 degree then they are called complementary angle. यानी अगर कोई भी दो एंगल उनको प्लस करने पर 90 डिग्री आ रहा हो तो उसे हम कहेंगे कॉम्प्लीमेंट्री एंगल। जैसे कि ये एक एंगल है ABC जो कि है 30 डिग्री, और ये एक एंगल है PQR, ये है 60 डिग्री, तो 60 प्लस 30 कितना हो गया 90। तो एंगल ABC और PQR हो जाएंगे कॉम्प्लीमेंट्री एंगल।
उसी तरीके से एक होता है supplementary angle. When sum of two angle is 180 degree then they are called supplementary angle. यानी अगर दो एंगल्स का सम अगर 180 डिग्री है तो उसे हम सप्लीमेंट्री एंगल कहेंगे। जैसे कि ये एक एंगल है ABC 120 degree और उसी तरीके से ये एक एंगल है PQR, ये है 60 डिग्री, तो ABC और PQR supplementary होंगे। अब दोस्तों कॉम्प्लीमेंट्री और सप्लीमेंट्री कंफ्यूज हो गए? बिल्कुल भी कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, बहुत ही सिंपल है। कॉम्प्लीमेंट्री स्टार्ट होता है C से और C से होता है कॉर्नर और कॉर्नर होता है 90 डिग्री। एक बार फिर कॉम्प्लीमेंट्री स्टार्ट होता है C से और C से होता है कॉर्नर और कॉर्नर कितना होता है? कॉर्नर होता है हमेशा 90 डिग्री। उसी तरीके से सप्लीमेंट्री स्टार्ट होता है लेटर S से और S से क्या होता है? S से होता है स्ट्रेट और स्ट्रेट लाइन हमेशा होती है 180 डिग्री की। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों अभी तक हमने डिस्कस किया लाइन, रे और लाइन सेगमेंट, और हमने डिस्कस किए angles, acute angle, right angle, obtuse angle, reflex angle, और हमने डिस्कस किया कॉम्प्लीमेंट्री एंगल, सप्लीमेंट्री एंगल। और दोस्तों अब हम डिस्कस करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, वो है एडजेसेंट एंगल। एडजेसेंट एंगल बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत इंटरेस्टिंग भी है। तो चलिए शुरू करते हैं adjacent angle. Two angles are called adjacent angle when they have common vertex, one common arm and don't overlap. दोस्तों एक बार फिर से, दो एंगल्स एडजेसेंट एंगल होंगे अगर उनकी एक कॉमन वर्टेक्स हो, एक कॉमन आर्म हो और एक दूसरे पर वो ओवरलैप नहीं करते हो। जैसे कि इस फिगर को आप देखिए, इसमें देखिए दो एंगल्स हैं, पहला है ये एंगल x और दूसरा है एंगल y। Angle x और एंगल y दोनों की एक कॉमन वर्टेक्स है और एक कॉमन आर्म है और एक दूसरे को ये ओवरलैप नहीं कर रहे, इसलिए एंगल x और एंगल y adjacent angles होंगे। अब दोस्तों इस फिगर को ध्यान से देखिए और पता लगाइए क्या एंगल x और एंगल y adjacent angle होंगे।
नहीं, एंगल x और एंगल y यहां पर एडजेसेंट एंगल नहीं होंगे। हालांकि इनकी एक कॉमन वर्टेक्स तो है, लेकिन कोई भी कॉमन आर्म नहीं है। चलिए दोस्तों अगला फिगर देखते हैं। अब दोस्तों देखिए, यहां पर देखिए, यहां पर एंगल x और एंगल y adjacent angle होंगे? नहीं, यहां पर भी एंगल x और एंगल y adjacent angle नहीं होंगे। अब इसमें देखिए कॉमन आर्म तो है लेकिन कॉमन वर्टेक्स नहीं है। चलिए दोस्तों अगला फिगर देख लेते हैं। ये फिगर देखिए, ये फिगर बिल्कुल उसी तरीके से है जैसे मैंने एग्जाम्पल में बताया था। अब इसमें देखिए एंगल x है ABD और एंगल y है ABC। अब इसमें देखिए एंगल x और एंगल y adjacent angle होंगे? नहीं, ये भी यहां पर एडजेसेंट एंगल नहीं होंगे। इसमें कॉमन आर्म भी है, कॉमन वर्टेक्स भी है। कॉमन आर्म है इसमें AB, common vertex है इसमें B, लेकिन X और Y दोनों आपस में ओवरलैप कर रहे हैं। एंगल Y जो है एंगल X पे ओवरलैप कर रहा है, इसलिए ये दोनों आपस में एडजेसेंट एंगल नहीं होंगे। चलिए एडजेसेंट एंगल की हम प्रॉपर्टीज के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। प्रॉपर्टीज ऑफ एडजेसेंट एंगल, जैसे कि ये एक फिगर है ABCD और ये एक एंगल है X और ये एक एंगल है Y, और एक ये एक और एंगल है जिसे हम कहते हैं एंगल Z, angle ABC, ये हो गया एंगल Z। तो एडजेसेंट एंगल की प्रॉपर्टी ये होती है कि angle X plus angle Y is equal to angle Z, यानी when two angles are adjacent then their sum is always equal to the angle formed by the non-common arm. एक बार फिर से, when two angles are adjacent then their sum is always equal to the angle formed by the non-common arm. यानी जो नॉन कॉमन आर्म से जो एंगल बनेगा, अब देखिए यहां पर नॉन कॉमन आर्म है AB और BC, और ये जो एंगल बनेगा ABC, इसकी वैल्यू जो होगी वो दोनों एडजेसेंट एंगल के सम के बराबर होगी। यही एडजेसेंट एंगल की प्रॉपर्टी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी, इस पे कई सवाल पूछे जाते हैं। दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना ही, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों अगले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Linear Pair Axiom. दोस्तों Linear Pair Axiom एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है। दोस्तों thank you for watching this video, उम्मीद करता हूं आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, मुझसे जुड़े रहें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। Thank you so much and take care.